Hello friends, welcome to Gyanseva24. So आज हम करने वाले हैं बिहार दरोगा का प्रैक्टिस सेट नंबर टू। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा पीआईएल लाया गया तब भारत के मुख्य जो है न्यायमूर्ति कौन थे? तो उस समय जो भारत के मुख्य न्यायमूर्ति थे वे थे P N Bhagwati. P N Bhagwati right answer हो जाएगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि संसद के धन विधेयकों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पर जो दिया हुआ है कि इसे राज्यसभा द्वारा अस्वीकार या संशोधित किया जा सकता है, ये जो ऑप्शन है ये गलत है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो राज्यसभा के पास धन विधेयक को होता है उसको खारिज करने या संशोधित करने का अधिकार नहीं होता है, इसलिए जो ये विकल्प दिया हुआ है ये ऑप्शन नंबर डी ये गलत है। और इस विधेयक को जो होता है धन विधेयक, उसको अनुच्छेद 110 में परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि संविधान के किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था किया गया है? तो ये जो किया गया है अनुच्छेद 108 में किया गया है। किसकी बैठ जो है संसद के संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था है अनुच्छेद 108 में। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत के संविधान में किस पद का उल्लेख नहीं है? तो किस पद का उल्लेख नहीं है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उप प्रधानमंत्री। ठीक है, जो भारत का संविधान है उसमें उप प्रधानमंत्री का जो पद का कोई जो है उल्लेख नहीं किया गया है। ठीक है, और जो हमारा भारत में जो है अब तक उप प्रधानमंत्री जो है उनका पद जो है सात बार किया जा चुका है पदों का सृजन। और भारत के उप पहले जो उप प्रधानमंत्री थे वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन राष्ट्रपति को किसी भी मामले को पुनः विचार करने के लिए मंत्रिमंडल को भेजने की शक्ति प्रदान करता है? तो ये चौवालीसवां संविधान संशोधन जो होता है ये जो होता है राष्ट्रपति को किसी भी मामले को पुनः विचार करने के लिए मंत्रिमंडल को भेजने की शक्ति प्रदान करता है। ठीक है, क्यों लेकिन बस उसमें होता है कि पुनर्विचार के बाद राष्ट्रपति को दी गई सलाह के अनुसार ही कार्य करना पड़ता है, बट ये भेजा जाता है अनुच्छेद जो है संशोधन चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा कि इनमें जो होता है इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि एक बार नियुक्ति होने के बाद इनको अवकाश ग्रहण करने की आयु सीमा जो होती है पैंसठ वर्ष होता है। और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद का गोपनीयता की शपथ जो राष्ट्रपति दिलवाता है, इसलिए जो होता है इनका कोई जो है आयु सीमा नहीं होता है। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं, तो कैसे करते हैं शक्तियों का प्रयोग? तो सीधे अथवा अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा किया जाता है। जो है भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां जो होता है सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा।
नेक्स्ट दिया हुआ है कि भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है तो किसका करता है? शक्तियों के विकेंद्रीकरण का, लोगों के सहभागिता का, सामुदायिक सामुदायिक विकास का। तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी का जो है प्रतिनिधित्व करता है भारत में पंचायती राज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत में राजनीतिक दलों का पंजीकरण निम्न प्रावधानों में किसके द्वारा के अनुसार किया जाता है? तो ये जो किया जाता है लोक प्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार किया जाता है। किसका? तो भारत में राजनीतिक दलों का पंजीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य मानवाधिकार आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसके समक्ष जो है प्रस्तुत करता है? तो ये राज्य सरकार के समक्ष जो है ये प्रस्तुत करता है। क्या? तो राज्य मानवाधिकार आयोग जो है अपना वार्षिक प्रतिवेदन राज्य सरकार के सम्मुख प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि रोलेट एक्ट का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने विरोध किया क्योंकि इसका लक्ष्य था, तो इसका क्या लक्ष्य था? तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सीमित करना रोलेट एक्ट का जो था ये लक्ष्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक थे? तो आत्मीय समाज जो सभा के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय थे और इन्होंने जो किया था 1815 ईस्वी में कलकत्ता में किया था इसका स्थापना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों में कौन सा क्रम जो है सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देवरा, चौसा, कन्नौज और सरहिंद। ठीक है, जिसमें देवरा का युद्ध कब हुआ था? तो 1531 में हुआ था। चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह में हुआ था। और जो है कन्नौज का युद्ध है वो 1540 में हुआ था। और जो सरहिंद का युद्ध है वो हुआ था 1555 में। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका right answer option number D. Next question दिया हुआ है कि मालाबार में मोपला विद्रोह किसका परिणाम था? मोपला विद्रोह किसका परिणाम था? तो ये हो जाएगा खिलाफत आंदोलन का। ठीक है, खिलाफत आंदोलन कब, विद्रोह कब हुआ था? तो 1921 में मालाबार तट जो कि इस समय केरल में पड़ता है वहाँ पे हुआ था मालपा मालाबार में मोपला विद्रोह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसने कहा था आज़ादी हमारी पहुँच के अंतर्गत है, हमें इसे कस कर पकड़ना चाहिए? तो ये बोले थे महात्मा गांधी कि आज़ादी हमारी पहुँच के अंतर्गत है, इसे हमको कस कर के पकड़ना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो ये हो जाएंगे द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष रहीमतुल्ला सयानी। ठीक है, रहीमतुल्ला सयानी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष थे और इन्होंने जो किया था अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। किसकी? कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में जो है अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे।
और पहली बार वंदे मातरम गाया था। इसी अधिवेशन में जो है पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किस पुरास्थल में पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुआ है कहाँ से? तो मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है। मेहरगढ़ कहाँ पे है? तो बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित जो है पुरास्थल मेहरगढ़ से पाषाण संस्कृति को लेकर के जो है हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक के अवशेष मिलते हैं कहाँ पे? मेहरगढ़ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के समय में प्राप्त हुआ है? तो ये जो प्राप्त हुआ है किसके समय में? तो कनिष्क समय में प्राप्त हुआ है। पूछेगा कि कनिष्क जो है बौद्ध संगीति, कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी कनिष्क के समय में? तो चौथी जो है बौद्ध संगीति हुई थी। और इसमें जो बौद्ध धर्म था ये दो भागों में बट गया था, हीनयान और महायान, जिसमें जो होता है बुद्ध को देवता माना गया है, उसमें उसकी उनकी जो है महायान में उनकी पूजा किया गया है बुद्ध की और उनको देवता माना गया है। तो ये राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क। नेक्स्ट है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को किस वर्ष में पराजित किया था? सेल्यूकस को किस वर्ष में पराजित किया गया? तो 305 ईस्वी में पराजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक था, तो कौन था प्रथम गुप्त शासक? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय है, जो कि रजत सिक्का जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक जो है बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा सुल्तान अपने फरमान में सरदार या अमीरों को मनसद ए आली के नाम से संबोधित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बहलोल लोदी। ठीक है, जो बहलोल लोदी था ये अपने सरदारों को बड़ा सम्मान देता था और अपने सरदार को जो है मनसद ए आली कह करके पुकारता था। ठीक है, मनसद ए आली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहम्मद बिन तुगलक के निम्नलिखित अभिया प्रयोगों या अभियानों को कालाक्रमानुसार सजाइए, जिसमें दिया हुआ है कि सांकेतिक मुद्रा, ठीक है, इसको जो है सांकेतिक मुद्रा, दोआब में वृद्धि कर राजधानी परिवर्तन और कराची अभियान, इसको हमको कालक्रम अनुसार सजाना है, जिसमें सबसे पहले हो जाएगा दोआब में वृद्धि, फिर हो जाएगा राजधानी परिवर्तन, फिर हो जाएगा सांकेतिक मुद्रा और मुद्रा और लास्ट में हो जाएगा कराचिल अभियान। तो देख लेते हैं दोआब में वृद्धि कब हुआ, तो तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में। और दूसरा जो दिया हुआ है राजधानी परिवर्तन, ये कब हुआ, तो तेरह सौ छब्बीस में। सांकेतिक मुद्रा जो है ये कब हुआ है, तो तेरह सौ उनतीस ईस्वी में। और जो कराचील का है, कराचील जो है दिया हुआ अभियान, ये हुआ है तेरह सौ सैंतीस से अड़तीस में। ठीक है, तेरह सौ सैंतीस से अड़तीस में। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा भारत का पहला पेपरलेस बजट है? कौन पहला जो है भारत का पेपरलेस बजट है? तो केंद्रीय बजट 2021-22 में जो पास किया गया है ये पेपरलेस बजट है। और किन्हों के द्वारा पेश किया गया? तो ये पेश किया गया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पेश किया 2021-22 में। कब? तो 1 फरवरी 2021 को, 1 फरवरी जो है 2021 को ये पेश किया गया। किनके द्वारा? तो निर्मला सीतारमन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोंग और तापू राज्य के लोकप्रिय नृत्य है, तो ये किस राज्य के नृत्य है? पोंग और तापू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश का नृत्य है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न युगों युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, जिसमें दिया हुआ है कौन इसमें से जो है गलत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पामेला जेलिमो। पामेला जेलिमो ये भारोत्तोलन से जो है नहीं है, ठीक है। ये जो पामेला जेलिमो है ये भारोत्तोलन से नहीं है, ये जो है ओलंपिक स्वर्ण पदक जीती हुई है 2008 में, ठीक है, ओलंपिक स्वर्ण पदक जीती हुई है 2008 में, तो ये राइट आंसर हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट है कि किस विद्वान ने मानव विकास की अवधारणा की शुरुआत की? तो ये किया गया डॉक्टर महबूब उल हल उल हक के द्वारा मानव विकास की अवधारणा का शुरुआत किया गया है। तो एक और क्वेश्चन बनता है कि पहला मानव विकास सूचकांक कब जारी किया गया? तो ये जारी किया गया है 1990 में। नेक्स्ट है कि डब्ल्यू टी ओ का पूर्ववर्ती नाम क्या था? तो डब्ल्यू टी ओ का जो पूर्ववर्ती नाम है वो हो जाएगा G A T T, G A T T इसका पूर्ववर्ती नाम हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो जी ए टी टी का फुल फॉर्म हो जाएगा the general agreement of tariffs and trade हो जाएगा, जो कि इसका उद्देश्य था टैरिफ को कम करने के व्यापार को उदार बनाना। और ये जो है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को गेट जो जी ए टी टी है इसके स्थान पर डब्ल्यू टी ओ लिखा जाने लगा, कब? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? तो सिलिकॉन वैली स्थित है सैन फ्रांसिस्को के पास। तो सैन फ्रांसिस्को के कहाँ पर है? तो ये अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के खाड़ी क्षेत्र के दक्षिणी भाग में स्थित है और इसको दुनिया का प्रमुख IT कॉम जो है कंपनीज बोला जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सैन फ्रांसिस्को। नेक्स्ट है कि एक पारिस्थितिकीय तंत्र के जैविक घटकों में शामिल होता है, तो क्या शामिल होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा उत्पाद, उपभोक्ता और अपघटक। ये जो शामिल होता है परिस्थिति परिस्थिति तंत्र के जैविक घटकों में शामिल होता है। नेक्स्ट है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया, तो कब किया गया है? तो ये 2010 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि जैविक ऑक्सीजन डिमांड बीओडी एक प्रकार का प्रदूषण सूचकांक है, तो किस प्रकार का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जलीय वातावरण का जो है ये बीओडी जो है जल प्रदूषण मापने का इकाई होता है बीओडी। ये जलीय वातावरण का जो है इसको नापने दर्शाता है सूचकांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय युवा दिवस 2023 का विषय था, तो क्या विषय है राष्ट्रीय युवा दिवस 2023 का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विकसित युवा विकसित भारत। विकसित युवा विकसित भारत, ये इसका जो है विषय था राष्ट्रीय युवा दिवस 2023 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व वाणी जयराम का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो राइट आंसर हो जाएगा इनका जो संबंध था वो संगीत से था। किनका? तो वाणी जयराम, वाणी जयराम का निधन हो गया, ये संगीत के क्षेत्र से थे। ये थे, ये जो थी एक महिला थी, ये पार्श्व गायिका थी और इनका निधन जो है 2023 में ही हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस की झांकी में किस राज्य की झांकी को प्रथम स्थान दिया गया? तो ये जो उत्तराखंड की झांकी है इसको चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस में प्रथम स्थान दिया गया। दूसरे स्थान पे जो था महाराष्ट्र था और तीसरे स्थान पे जो था उत्तर प्रदेश की झांकी थी। नेक्स्ट है कि दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार हेतु किस फिल्म को बेस्ट फिल्म के लिए चुना गया? तो द कश्मीर फाइल को चुना गया है दादा साहब फाल्के पुरस्कार के अंतर्गत बेस्ट फिल्म का आ, के लिए। और जो है बेस्ट फिल्म के लिए तो ये चुना गया है द कश्मीर फाइल. और वहीं पूछ देगा कि फिल्म ऑफ द ईयर का खिताब किसने किसको मिला है, तो आर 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 को मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ कि भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो भारतीय वायुसेना के जो उप प्रमुख हैं वो अमरप्रीत सिंह है। नेक्स्ट है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के अनुसार नारियल उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी केरल। ठीक है, केरल जो है 2022-23 के लिए नारियल का प्रथम जो है स्थान बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सत्रहवां वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत के कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों ने 33% भूभाग पर वनावरण लक्ष्य को प्राप्त किया है? तो ये राइट आंसर हो जाएगा कि सत्रह। जो सत्रहवां वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार जो है भारत के लगभग सत्रह जो है राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में तैंतीस प्रतिशत वनावरण लक्ष्य को प्राप्त किया गया है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि पहली बार बीसीसीआई द्वारा आयोजित महिला प्रीमियर लीग 2023 में कुल कितनी टीम भाग लेंगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इसमें जो है कुल पाँच टीमें भाग लेगी, जिसमें 2023 के प्रथम संस्करण का जो आयोजन हुआ था चार चार से छब्बीस मार्च 2023 के बीच में हुआ था। और इस टीम का सबसे महिला खिलाड़ी के रूप में स्मृति मंधाना को जो है 340 करोड़ रुपए में आरसीबी द्वारा खरीदा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवोदित लेखकों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने किस योजना की शुरुआत की? तो ये जो है युवा युवा टू पॉइंट टू पॉइंट ज़ीरो जो है इस योजना के तहत जो है नवोदित लेखकों को प्रोत्साहित करने का उद्देश्य भारत सरकार ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो ये हो जाएगा राइट आंसर पंजाब से संबंधित है। ऋषि सुनक का जो संबंध है, इनका जो जन्म हुआ था 12 मई 1980 को ब्रिटेन में हुआ था, लेकिन इनके पूर्वज जो है पंजाब राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरुष T T twenty world cup का आयोजन 2026 में कहाँ किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और श्रीलंका। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दोनों जगह पर किया जा सकता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाले सुधीर लाठ का संबंध किस खेल से है? तो इनका जो संबंध है भारत्तोलन से है। और ये सुधीर लाठ जो है इनका संबंध कहाँ से है? तो हरियाणा राज्य से है। और जो ये राष्ट्रमंडल खेल जो 2022 में आयोजित हुआ है, ये आयोजित हुआ बर्मिंघम इंग्लैंड में, जिसमें भारत का स्थान जो था वो चौथा था और भारत ने कुल 22 स्वर्ण पदक जीते हैं, जिसमें 22 स्वर्ण पदक है, 16 जो है रजत पदक है और 23 जो है कांस्य पदक है। कुल मिलाकर के इकसठ जो है यहाँ पे पदक जीत करके लाया गया है राष्ट्रमंडल खेल 2022 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट 2023 के अनुसार प्राथमिक घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो दशमलव तीन प्रतिशत है। दो हज़ार तेईस चौबीस जो है के अनुसार इसका कुल घाटा का जीडीपी हो जाएगा दो दशमलव तीन प्रतिशत, अर्थात इसका पैसे में अगर लेंगे तो सात दशमलव जीरो छः लाख करोड़ रुपया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि सिक्किम का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? सिक्किम का नया राज्यपाल तो लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को जो है ये नियुक्त किया गया है सिक्किम का नया राज्यपाल के रूप में। नेक्स्ट है कि यूनिसेफ इंडिया के नए राजदूत कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयुष्मान खुराना जो है यूनिसेफ के जो है नए राजदूत बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वीर गार्जियन संयुक्त सैन्य अभ्यास जो भारत तथा जापान के मध्य हुआ, इसका आयोजन किया गया था तो कहाँ पे किया गया है? तो हायाकुरी में किया गया है। और ये हायाकुरी कहाँ पर है? तो ये हो जो होता है एक वायुसेना केंद्र पर हुआ था। ठीक है, तो ये हायाकुरी जो है ये है जापान के हायाकुरी एक वायुसेना केंद्र पर हुआ था। इसमें भारतीय दल का नेतृत्व जो किया था एक महिला स्काईवियन लीडर थी जिनका नाम था अवनी चतुर्वेदी, इनके द्वारा किया गया था। तो ये राइट आंसर हो जाएगा हायाकुरी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आदि महोत्सव का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो ये जो आदि महोत्सव का शुभारंभ किया गया नई दिल्ली में किया गया है। और कब किया गया? तो 12 से 27 फरवरी तक दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में आदि महोत्सव का आयोजन किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि T twenty cricketer of the year 2022 का अवार्ड किसे दिया गया था? तो ये जो अवार्ड दिया गया है सूर्य कुमार यादव को दिया गया। किसमें? तो ये दिया गया था सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का अवार्ड दिया, इनको दिया गया है, सॉरी, ये जो सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर का अवार्ड दिया गया किनको? तो सूर्यदेव सूर्य कुमार यादव को। और जबकि आजम जो थे बाबर आजम, उनको वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेट का अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट के वर्ष पद्म विभूषण पुरस्कार 2023 से सम्मानित श्रीनिवास वर्धन का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये संबंधित है श्रीनिवास वर्धन विज्ञान के क्षेत्र से। और जो पद्म विभूषण पुरस्कार 2023 से इसमें सम्मानित किया गया है, ये छह नागरिकों को जो है सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध राजनीतिक शरद यादव जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे कितनी बार लोकसभा हेतु चुने गए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो सात टाइम जो है, सात बार जो है लोकसभा के, लोकसभा हेतु चुने गए थे और तीन बार जो है राज्यसभा हेतु चुने गए थे। नेक्स्ट है कि दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज एवं एम वी गंगा विलास ने कितने दिनों की यात्रा पूरी की है? तो ये जो किया गया है इक्यावन दिनों की यात्रा पूरा किया गया है। नेक्स्ट कि भारत सरकार ने किस देश से बारह चीते लाने हेतु समझौता किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका से जो है लाने के समझौता किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुस्तक the magic of the last story के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुधा मूर्ति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिवर्ष समर्पण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है ग्यारह फरवरी को मनाया जाता है प्रतिवर्ष समर्पण दिवस। नेक्स्ट है कि शहाबुद्दीन चुप्पू को किस देश का नया राष्ट्रपति बनाया गया है? तो बांग्लादेश के जो नए राष्ट्रपति हैं ये हैं शहाबुद्दीन चुप्पू को बनाया गया है। और बांग्लादेश का राजधानी कहाँ होता है? तो ढाका होता है। और वर्तमान में यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो शेख हसीना हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री की स्थापना कब की गई है? तो इनका जो स्थापना किया गया उन्नीस सौ तिरासी में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। ठीक है, तो एक तरफ दिया हुआ है जनजाति और दूसरे तरफ ये दिया हुआ है राज्य। तो लिम्बू जनजाति जो है सर्वाधिक मात्रा में सिक्किम में पाया जाता है और डोगरिया जनजाति जो है उड़ीसा में पाया जाता है। जो कार्बी जनजाति ये हिमाचल प्रदेश में नहीं पाया जाता है, असम में पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वन और थ्री। ठीक है, पहला और तीसरा जो है ये दोनों सही है, राइट आंसर हो जाएगा वन और थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक देश के अंदर स्थित सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो सबसे बड़ी झील कौन सी है एक देश के अंदर स्थित? तो राइट आंसर हो जाएगा मिशिगन। मिशिगन जो है ये अमेरिका के स्थित जो अंदर स्थित है। और इस झील का जो क्षेत्रफल क्षेत्रफल होता है ये है अंठावन हजार वर्ग किलोमीटर है और यह एक देश में स्थित सबसे बड़ी झील है। कौन सी झील है? तो मिशिगन झील। नेक्स्ट के वायुमंडल में हाइड्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो ये हो जाएगा zero point zero one percent होता है। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में जो है नाइट्रोजन पाया जाता है, वो उसका होता है अठहत्तर प्रतिशत। उसके बाद ऑक्सीजन पाया जाता है इक्कीस प्रतिशत और उसके बाद जो है कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है जीरो दशमलव जीरो थ्री परसेंट और सबसे कम जो होता है हाइड्रोजन पाया जाता है zero point zero one percent. Next question दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा जलधारा गर्म जलधारा का उदाहरण नहीं है? तो इनमें से कौन है जो गल जो गर्म जलधारा का जो है उदाहरण नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका पेरुवियम। पेरुवियम जो है एक ठंडी जलधारा होती है, जबकि सुषिष्मा है सुषिष्मा है, एलोनिनो है और जो दिया हुआ है ये दोनों जो है ये ठंडी गर्म जलधारा है और ये जो है पेरुवियन ठंडी जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मानसून मौसमी विज्ञापन से इंगित है जिसका प्रमुख कारण क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा कि स्थल तथा समूह का विभेदी तापन जो होता है उसके वजह से होता है। तो भारत में मानसून आने का एक प्रमुख कारक जो होता है स्थल और समूहों का जो होता है वो तापांतर होता है, जिसमें क्या होता है कि स्थल से अधिक गर्म हो जाने पर और समुद्र में ठंडा हो जाने के कारण जो होता है मानसूनी हवाएं जो है समुद्र से स्थल की ओर चलती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थल और समूह समूहों का विभेदीय तापन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नौकरेक जैवमंडल क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? नौकरेक तो ये जो स्थित है मेघालय में स्थित है, ठीक है। और ये जो 2009 में 2009 में जो है मेघालय में ये यूनेस्को सूची में इसको शामिल किया गया नौकरेक जैव मंडल को। नेक्स्ट है कि कौन सा डेल्टा कैप कोमोरिन एवं कृष्णा डेल्टा के मध्य स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कोरोमंडल तट है, ये जो कृष्णा डेल्टा और कैप कोमोरिन है ये इसके मध्य में स्थित है कोरोमंडल तट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन किसकी कोई इकाई नहीं होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा सापेक्षिक घनत्व, ठीक है। सापेक्षिक घनत्व की कोई इकाई नहीं होती है, क्यों नहीं होती है? तो इसका सापेक्षिक घनत्व दो एक जैसी इकाइयों का अनुपात होता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि इनमें से किसके किसे मापने के लिए स्टेलगोमीटर का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पृष्ठ तनाव को मापने के लिए स्टेला स्टेलागोमोनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि यदि किसी वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य होगा, वो जो होगा कार्य शून्य हो जाएगा, क्योंकि वृत्ताकार पथ में एक चक्कर में विस्थापन जो होता है शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि रूपांतरण के दौरान ऊर्जा निर्वात में जाती है, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा Option number D. Next question है कि एक पत्थर किसी स्प्रिंग तुला पर बंधा हुआ है और निम्नलिखित स्थितियों में कौन सी स्प्रिंग तुला के रीडिंग में सबसे कम भार दिखाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि जब वह पत्थर किसी बीकर के लिए पानी में पूरी तरह से निम-, निमज्जित हो जाएगी तो वो है रीडिंग में सबसे कम भार दिखाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोरोसिलिकेट ग्लास बर्तन का माइक्रोवेव ओवन में प्रयोग किया जाता है, क्यों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि यह अत्यधिक ऊष्मा प्रतिरोधी होता है। क्या? तो जो बैरी सिलिकेट ग्लास जो होता है बर्तन का माइक्रोवेव ओवन में प्रयोग किया जाता है, क्यों? कि ये जो होता है ऊष्मा प्रतिरोधी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसी विस्फोट के कारण समुद्र के तल पर बनने वाली लहरें होती हैं तो कैसी होती हैं? तो अनुदैर्ध्य होती हैं। ठीक है, किसी भी विस्फोटक के कारण जो है समुद्र तल पर बनने वाली लहरें अनुदैर्ध्य होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन अणु का नाभिक किससे बना होता है? हाइड्रोजन अणु का जो नाभिक होता है केवल प्रोटॉन से बना होता है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा विकल्प सहसंयोजक यौगिक का गुण नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च गलनांक और क्वथनांक जो होता है सहसंयोजक यौगिक का गुण नहीं होता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि इथेनॉल को इथेन में परिवर्तित करने के लिए डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है, तो किसका किया जाता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में इथेनॉल को इथेन में परिवर्तन करने के लिए डिहाइड्रेटिंग एजेंट का जो है इसका प्रयोग किया जाता है सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल का। नेक्स्ट के आधुनिक आवर्त सारणी में प्रथम धात्विक तत्व धातु है तो कौन सा हो जाएगा? तो ये जो हो जाएगा लिथियम जो हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि उदासीन गैसीय परमाणु के बाह्यतम कक्षा या कोश में एक इलेक्ट्रॉन को हटाने के लिए निम्न में से किसकी आवश्यकता होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका आयनन ऊर्जा की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि निम्न में प्रति अम्ल के संघटक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का जो है प्रयोग किया जाता है किसमें? तो प्रति अम्ल के संघटक के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि जब सिल्वर ब्रोमाइड को सूर्य की रोशनी में रखा जाता है तब कौन सी गैस बनती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रोमीन गैस बनती है जब सिल्वर ब्रोमाइड को सूर्य की रोशनी में रखा जाता है। नेक्स्ट है कि उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिससे द्वारा कोई धातु अपने आसपास उपस्थित नमी, एसिड इत्यादि द्वारा प्रभावित होती है? तो ये होता है संक्षारण। ठीक है, उसको संक्षारण बोला जाता है। तो इसमें दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा शब्द पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो जो इथोलॉजी होता है ये पशु व्यवहार के जैविक जो है अध्ययन का सबसे अच्छा वर्णन करता है। और जो इथ इथनोलॉजी होता है ये मानव जाति विज्ञान का अध्ययन करता है। जो इटियोलॉजी होता है ये रोगों के कारण का अध्ययन करता है। जो एंटोमोलॉजी होता है ये कीटों का अध्ययन करता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि किस कोशिकांग को कोशिका का मास्टर कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाभिक को कोशिका का मास्टर, कोशिकांग को कोशिका का मास्टर कहा जाता है। नेक्स्ट कि निम्न में से कौन सा स्थायी ऊतक एक पौधे का कट, को कठोर बनाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्लेरे स्लेरेनकाइमा। स्लेरेनकाइमा जो होता है ये एक पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है। नेक्स्ट कौन सा दूध का प्रोटीन है? कौन सा दूध का प्रोटीन है? तो यहाँ पे हो जाएगा केशिन जो है ये दूध का प्रोटीन होता है। नेक्स्ट है कि जिन अंगों का मूल संरचना भिन्न होती है लेकिन दिखने में एक जैसे होते हैं, उनके कार्य भी समान होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा समरूप अंग बोला जाता है। नेक्स्ट कि कौन एक अंतःपरजीवी का उदाहरण है? तो राइट आंसर हो जाएगा फीता कृमि जो होता है ये अंतःपरजीवी का उदाहरण होता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? ऑक्टोपस के खून का रंग तो इसका होता है कलर नीला होता है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि मानव शरीर के किस अंग पर एजियोप्लास्टी किया जा की जाती है? एजियोप्लास्टी किया जाता है मानव के किस अंग पर? तो ये किया जाता है हृदय पर। नेक्स्ट कि मनुष्यों में बौनेपन के लिए निम्न में से क्या उत्तरदायी होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि जो होती है मनुष्य में बौनेपन के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किस रोग से पीड़ित रोगी भी नेत्रदान करा सकता है? तो मधुमेह से जो पीड़ित होगा वो नेत्रदान करा सकता है। निम्न में से कौन सा पदार्थ तंबाकू में मौजूद होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा निकोटीन, ये जो होता है तंबाकू में मौजूद होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट दिया है कि लघु उद्योगों की क्या समस्या होती है? तो पूंजी का अभाव, विपणन जानकारी का अभाव, कच्चे माल का अभाव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी जो होता है लघु उद्योगों की समस्या होती है। नेक्स्ट नेक्स्ट दिया हुआ है कि सैनवेट का संबंध है, सैनवेट का संबंध किससे होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीय उत्पादक शुल्क से होता है सैनवेट का संबंध। क्या हुआ है कि भारत में कागजी मुद्रा प्रथम बार कब शुरू की गई थी? तो ये शुरू किया गया है अठारह सौ बासठ में पहली बार जो है कागज की मुद्रा शुरू किया गया है। नेक्स्ट दिया है कि कौन सी एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साख सृजन, जो साख सृजन है ये भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है। ये जो होता है साख सृजन को इंग्लिश में बोल सकते हैं क्रेडिट क्रिएशन, और ये कार्य हो जाता है वाणिज्यिक बैंकों द्वारा किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट दिया हुआ है क्वेश्चन है मैथ का, जिसको सॉल्व करिएगा। पांच क्रमिक विषय संख्याओं का औसत 21 है, तो उनमें से सबसे छोटी संख्या क्या होगी? तो जब पांच क्रमिक संख्या का औसत 21 है तो उसके जो है दिया हुआ कि उसमें सबसे छोटी संख्या क्या होगी, तो सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस होगा। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा सत्रह जो होगा ये सबसे छोटा हो जाएगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि राम को एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने थे, उसने चौबीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए और तथा नौ अंकों से अनुत्तीर्ण रहा, तो परीक्षा का पूर्णांक ज्ञात करें, ठीक है। तो इसको सॉल्व करिएगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा बी, इसको सॉल्व करके ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट है अंठानवे नंबर, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और जो निन्यानवे नंबर का क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा बी। और जो है हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसको सॉल्व करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट।